Hello everyone, welcome back to my channel. आज के Video में हम बात करेंगे कि हम पुरानी साड़ियों को यूज़ करके क्या-क्या चीज़ें बनवा सकते हैं। तो हम पुरानी साड़ियों को यूज़ करके बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरीके के ड्रेसेस तो बनवा ही सकते हैं। उसके ऊपर मैं दो Video ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, लेकिन आज के Video में हम बात करेंगे उन साड़ियों के बारे में जो डैमेज हो जाती हैं या फिर old fashioned हो जाती हैं, उनको हम फिर से नहीं पहनना चाहते और ना ही हम उनमें से कोई ड्रेस बनवा सकते हैं। तो उन साड़ियों का यूज़ करके हम क्या-क्या बनवा सकते हैं, आज की Video में हम ऐसे पांच तरीकों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं Video को। तो सबसे पहला तरीका है, साड़ियों में से आप बनवा सकती हैं दुपट्टे। तो अगर आपकी साड़ी का सिल्क फैब्रिक है, बनारसी सिल्क फैब्रिक है, तो उसमें से आप बनवा सकती हैं एक इस तरीके का दुपट्टा। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम आएगी कि जो साड़ी में पल्लू होता है वो एक ही तरफ होगा, तो दुपट्टे पर भी वो डिज़ाइन एक ही तरफ आएगा। तो इसलिए इस तरीके की साड़ी यूज़ करें जो ऑल ओवर हो, यानी कि उसमें पल्ला अलग से ना हो, या फिर अगर पल्ला उसमें अलग से हो तो पल्ले के ऊपर रिपीटेड पैटर्न हो, जैसा कि इस साड़ी में है। और यहाँ तक जो पैटर्न है वही पैटर्न फिर नेक्स्ट में रिपीट भी हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, जो रिपीटेड पैटर्न है ना, हम इसको कट कर लेंगे यहाँ से और इसको दुपट्टे के दूसरी साइड पर हम स्टिच करवा लेंगे। और उसके बाद अगर आप चाहें तो इसी फैब्रिक में से टेसल्स बनवा के वो लगवा सकते हैं, या फिर आप कोई रेडीमेड लेस भी लगवा सकते हैं और आपका एक खूबसूरत सा सिल्क का दुपट्टा तैयार हो जाएगा। अगर आपके पास नेट की साड़ी है तो आप उसमें से भी बहुत ही अच्छा नेट का दुपट्टा बनवा सकते हैं। जैसा कि मेरा ये दुपट्टा है, ये मैंने एक नेट की साड़ी में से बनवाया था। ये उसका अंदर वाला पोर्शन है साड़ी का और पल्लू उसमें दूसरे फैब्रिक का था। और इसके ऊपर मैंने चारों तरफ लगवाई हुई है गोटा पत्ती की लेस। अब क्योंकि इसका कलर गोल्डन है इसलिए ये मेरी बहुत सारी ड्रेस पर भी चल जाता है और बहुत सारे सूट्स के साथ भी मैं इसे यूज़ कर लेती हूँ। अगर आपकी साड़ी ऑर्गेन्जा में है तो आप उसमें से बनवा सकती हैं इस तरीके का एक रफल्स वाला दुपट्टा। आजकल ये रफल्स वाले दुपट्टे बहुत ज़्यादा ट्रेंड में हैं और ये किसी भी आउटफिट में, वो साड़ी हो या फिर लहंगा हो या फिर वो कोई ड्रेस हो, आ, किसी भी आउटफिट में इंस्टेंटली चार चांद लगा देते हैं। तो पहला तरीका यही है कि आप अपनी साड़ी में से बनवा सकती हैं कोई भी खूबसूरत सा दुपट्टा। चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे तरीके की तरफ। दूसरा तरीका है अपनी साड़ीज़ को यूज़ करने का कि आप उसमें अपने घर के लिए बहुत ही सुंदर खूबसूरत से कर्टेन्स बना सकते हैं। तो जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, इसमें दो अलग-अलग तरीके के फैब्रिक्स को लेकर कर्टेन्स बनाए गए हैं और साथ में कर्टेन टाइज़ भी बनाए गए हैं। तो आप भी ऐसा ही कर सकते हैं, दो अलग-अलग तरीके की साड़ियों को लेकर के उनका डिज़ाइन सेट करके और इस तरीके के कर्टेन्स बना सकते हैं। दोनों साड़ीज़ पूरी यूज़ हो जाएंगी और डिज़ाइन भी बहुत ही अच्छा तैयार हो जाएगा। कर्टेन के डिज़ाइन के साथ बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए जा सकते हैं, जैसे कि आप ऊपर से चुन्नट वाले कर्टेन बना सकते हैं या फिर टाइज़ वाले कर्टेन बना सकते हैं, जैसे कि ऐसे टाई करके लगा देते हैं ना, ऐसे कर्टेन्स बना सकते हैं। या फिर आप ऊपर से लूप वाले कर्टेन लगा सकते हैं, उसमें बहुत ही ट्रेंडी से कोई बटन लगा सकते हैं। या फिर आप जो सिंपल नॉर्मल आईलिट वाले कर्टन्स हैं वो बना सकते हैं और ये सब आप अपने लोकल टेलर से भी करवा सकते हैं। तो क्रिएटिविटी का पहला रूल यही होता है कि ब्रेक द रूल, यानी कि जो हम अभी तक करते आ रहे हैं वैसा ना करके कुछ अलग करें, कुछ हटके करें, कुछ नया सोचें। तो let your creative juices flow and you can design beautiful curtains for your home. तो दूसरा तरीका यही था कि आप बना सकती हैं साड़ी में से खूबसूरत कर्टेन्स। आइडिया नंबर थ्री है, आप बना सकती हैं अपने लिविंग रूम को नया लुक देने के लिए कुशन्स, Table Runner या फिर टेबल क्लोथ। तो आप चाहे तो पूरी एक साड़ी को यूज़ करके ही पूरा सेट बना सकती हैं मैचिंग में, या फिर दो साड़ियों को यूज़ करके मिक्स एंड मैच करके भी आप ये पूरा सेट तैयार कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ये कुशन्स बनाए थे अपने पुराने कुर्ते में से और ये Table Runner मैंने बनाया था अपनी साड़ी के एक पल्लू में से। पल्लू में थोड़े छेद हो गए थे, वो थोड़ा डैमेज हो गया था तो पहनने लायक नहीं बची थी साड़ी। तो अंदर वाले फैब्रिक से मैंने बनवा ली थी एक ड्रेस और पल्लू से मैंने बना दिया था एक Table Runner. और ये पूरा ही सेट मेरा बहुत अच्छा बना था। इसका Video ऑलरेडी अपलोडेड है, पूरा ट्यूटोरियल मैंने डाला है अपने यूट्यूब चैनल पर, आप चेक कर सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आप भी इसी तरीके से मिक्स एंड मैच करके अपने पुराने कुर्ते को यूज़ करके या फिर दुपट्टे को यूज़ करके या फिर पुरानी साड़ियों को यूज़ करके अपने लिविंग रूम को दे सकती हैं एक एकदम ही नया लुक। तो तीसरा तरीका यही था कि आप बना सकती हैं कुशन कवर्स, Table Runner या फिर टेबल क्लोथ। आइडिया नंबर फोर है कि आप बना सकती हैं अपनी डाइनिंग टेबल के लिए प्लेस मैट्स। तो प्लेस मैट्स बनाने के लिए हमें किसी कॉटन की साड़ी की ज़रूरत पड़ेगी और इनको बनाना बहुत आसान है। आपको सिर्फ एक रेक्टेंगुलर पीस कट करना है साड़ी में से। तो सिक्स प्लेसमेंट्स बनाने के लिए आप एक जैसे सिक्स पीसेस को कट कर लीजिए और फिर इनमें चारों तरफ स्टिचिंग करके उनको पलट देना है। तो इसके लिए आपको डबल कपड़ा लेना पड़ेगा, यानी कि ऊपर और नीचे आपको दो पीसेस चाहिए होंगे और फिर आप उनको स्टिच करके बस उनको पलट दीजिए और आपके प्लेसमेंट्स रेडी हो जाएंगे। आप चाहें तो उनके ऊपर कोई चिकनकारी वाली लेस लगा सकते हैं और अगर आप अपनी एक सिल्क साड़ी में से इस तरीके के प्लेसमेंट्स बना रहे हैं तो उसका बॉर्डर भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। रेक्टेंगुलर प्लेसमैट्स को बनाना तो बहुत ही आसान है, लेकिन अगर आप थोड़ी सी कोशिश करें तो आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके के डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल के प्लेसमैट्स भी बना सकते हैं। जैसे कि ये सनफ्लावर की शेप के प्लेसमैट्स हैं तो सेंटर वाला जो कपड़ा है वो सर्कल करके काट के लगाया हुआ है और उसके बाद साइड्स में आ, कपड़े के छोटे छोटे पीसेस को लेकर के उसको फोल्ड करके फिर लगाया गया है और स्टिचिंग की गई है। तो इस तरीके के प्लेस मैट्स भी आप बना सकते हैं या फिर ये फ्लावर के शेप वाले प्लेस मैट्स आप बना सकते हैं। प्लेस मैट्स की शेप के साथ आप बहुत एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, जैसे कि आप ओवल शेप के प्लेस मैट्स भी बना सकते हैं या फिर आप फ्रूट्स की शेप के बना सकते हैं या फिर आप क्लाउड्स की शेप के बना सकते हैं। ये आपके ऊपर है, ये आपकी क्रिएटिविटी के ऊपर है कि आप किस तरीके के प्लेस मैट्स बनाना चाहते हैं। और इन प्लेस मैट्स को आप अपनी डाइनिंग टेबल पर तो यूज़ कर ही सकते हैं, साथ ही साथ आप इनको अपने बेड की साइड टेबल पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो फोर्थ आइडिया था कि आप अपनी साड़ी में से बना सकते हैं डाइनिंग टेबल के लिए प्लेस मैट्स। फिफ्थ तरीका है, आप बनवा सकती हैं अपनी पुरानी साड़ी से कोई बड़ा सा वॉल आर्ट, जो आपके लिविंग रूम की एक बोरिंग सी दिखने वाली वॉल को इंस्टेंटली एक नया लुक दे देगा पलक झपकते ही। तो ये जो वॉल आर्ट आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये बना है सिल्क साड़ी के पल्ले वाले पार्ट से। हो सकता है कि साड़ी डैमेज हो गई हो या फिर साड़ी में से ड्रेस बनाने के बाद ये फैब्रिक बच गया हो, तो भाई वेस्ट क्यों करना है, तो बस उसको फ्रेम करवाया और लगा दिया एक वॉल पर, और बहुत ही अच्छा ट्रेडिशनल लुक वाला वॉल आर्ट हमारा तैयार हो गया। कुछ सैम्पल्स मैं आपको और दिखा रही हूँ, तो डिपेंडिंग अपॉन आपकी साड़ी किस तरीके की है, उसका कौन सा पार्ट डैमेज हुआ है, कौन सा पार्ट उसका ठीक है और आप कितने क्रिएटिव हैं, आप चूज़ कर सकते हैं इनमें से कोई भी वॉल आर्ट और बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। यकीन मानिए बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है वॉल आर्ट बनाने में, ज़रूरत है तो सिर्फ थोड़ा सा क्रिएटिव होने की और थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स सोचने की। और अब मैं दिखाने वाली हूँ आपको एक ऐसी वॉल आर्ट जिसको देख करके आप दंग रह जाएंगे। ये वॉल आर्ट जिसने भी बनाई है उसने क्रिएटिविटी की सारी हदें पार कर दी हैं। तो ये वॉल आर्ट आप देख सकते हैं, आपको शायद लगा होगा कि इसमें एम्ब्रॉयडरी की गई है या बहुत ही महंगी लेसेस लगाई गई हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसको बनाया गया है जो कुर्तों के ऊपर, सूट्स के ऊपर योक होता है उस वाले पार्ट से, और स्लीव्स के बॉर्डर्स को कट करके लगाया गया है, या फिर जो पल्ले पर बॉर्डर्स होते हैं उनको कट करके लगाया गया है, और बहुत ही खूबसूरत सी, बहुत ही डिफरेंट दिखने वाली एक वॉल आर्ट तैयार हो गई है। तो इसलिए आप भी जलाइए अपने दिमाग की बत्ती, कुछ अलग सोचिए, अपनी पुरानी साड़ियों को वेस्ट मत जाने दीजिए, उनको यूज़ करिए कुछ नया करने के लिए, और जो उससे आपको सेटिस्फैक्शन मिलेगा ना, वो तो एक अलग ही लेवल का होगा। तो ये थे पांच तरीके अपनी पुरानी साड़ियों को यूज़ करके कुछ नया बनाने के। I am very much sure कि ऐसे और भी बहुत सारे तरीके होंगे। अगर आपके पास कोई तरीका है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, या आपने कुछ ट्राई किया है तो वो भी शेयर कीजिएगा मेरे साथ कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको इन पांच तरीकों में से कोई भी तरीका पसंद आया हो तो इस Video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जिनके लिए ये Video हेल्पफुल हो, या फिर जो आपकी इन प्रोजेक्ट्स को बनाने में हेल्प कर सके। और मेरे चैनल Shweta Gupta को Subscribe कीजिएगा ऐसी और videos देखने के लिए। मैं मिलती हूँ आपसे एक नई और इंटरेस्टिंग Video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। <coughs> तो और अगर आपको और अगर आपको इन और अगर आपको इन पांच तरीके की मदद कर सके इन प्रोजेक्ट्स को एक तो ये तो ये तो ये थे पांच तरीके।